करनाल से मुख्य मंत्री मनोहर लाल खटर के सामने कॉंग्रेस की और से मैदान में उतारे गई प्रतियाशी सरदार तिलोचन सिंग ने अपने चुना परचार किया उन्होंने लोगों से आवान किया कि इस सरकार में व्यपार बिल्कुल ठप हो चुके हैं मुदूदा सरकार वह व्यपारियों की और ध्यान नहीं दे रही है उन्होंने कहा कि उनकी सरकार आती है तो हमेशा व्यपारियों को आगे रख कर कारी किया जाएगा गोरतलब है कि सरदार तिर्लोचन सिंग कॉंग्रेस के वरिष नेता है और पिशिल लगबक 40 वर्षों से कॉंग्रेसी पार्टी से जुड़े हुए हैं उन्होंने व्यपारियों से आवान किया कि उनके पक्ष में वोट कर कॉंग्रेस पार्टी को बहुमत में लाए जिससे की हर वर्ष को उठ्थान हो सके देखिए आप तिर्लोचन सिंग ने क्या कहा नमस्कार मैं करनाल से कॉंग्रेस पाप उमीदवार तिर्लोचन सिंग मैं आपके जो वपारी भाई हैं आज मैं उनके नाम अपील करना चाहता हूँ कि वपारी भाई बुद्धी जीवी हैं बड़े बुरे को समझते हैं पिछले पांच साल पहले जो आपने सरकार बनाई थी आप उससे संतुष नहीं हैं मैं यह जानता हूँ मैं आपके अपील करना चाहता हूँ कि जो पांच साल पहले सरकार बनाई थी आज वपारी वर्क में त्रही त्रही मची हुई है चाहे जी एस्टी हो चाहे नोट बंदी हो उसकी वज़ा से जो जगत जो है उसमें बड़ा मंदी के जोर चल रहा है मंदी का दोर का उसर वपारी वर्क पे सपस्ट नजर आ रहा है वपारी भाई बड़े परिशान है ना मार्किट में पैसा है ना कोई गहाक आता है जिसकी वज़ा से वपारी वर्क परिशान है मैं आपके चर्णों में अपील करता हूँ कि कॉंकर्स पार्टी जिसने साथ साल लगाता राज किया लेकिन किसी वपारी वर्क को तंग नहीं हुने दिया मेशा संतुस्ट रहे लेकर हमने जो पांस साल पहले गल्ती की उसकी वज़ा से आज हम परिशान हैं मैं आपस के चर्णों में अपील करना चाहता हूँ कि समय की कमी के कारण या किसी कारण मैं आप तक ना पहुंच सकूँ मेरे को शमा करना मेरा प्रयास रहेगा आप सब तक पहुंच सकूँ लेकिन किसी कारण नहीं पहुंच पाया तो आपका सेयोग मेरे को चाहिए आपका सिन्हे कांगर्स पार्टी और मेरे को चाहिए कांगर्स पार्टी के के सरकार बनती है तो वपारी वरक के जो तंगी चल ली है वपारी वरक जो परशान है उनके परशानियां हर तरह से दूर करने का हम प्रयास करेंगे लेकिन आप अपना सिनहे प्यार का शीरवाद मुझे दें और हर्याना के मुख्यमंत्री शीर मनोरा खटर को हर्याने में आपका जो वोट का इस्तामाल होगा आपका अगला जो रस्ता है सुखदाई होगा धन्यबाद जाहें एसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें भन्यवाद